देखो बच्चों, आज जो तुम सब यहाँ हो, इसका मतलब यह नहीं कि तुमने कोई गलत काम किया है, या फिर तुमने कोई कानून तोड़ा है, छोटी सी गलती की वज़े से, तुम्हें यहाँ आना पड़ा, इसे जेल मत समझना, समझना पढ़ाई करने होस्टेल आए हो, यहाँ से लोग पढ़के टीचेर, डॉक्टर, लॉयर बने हैं, अगर तुम लोग अची तरह से पढ़ाई करोगे, तो सरकार मुफ्तम सिक्षा देने के लिए तैयार है, इसलिए तुम में से कौन-कौन क्या-क्या पढ़ना चाहता है, तुम्हारे लक्ष क्या है, एक-एक करके बताओ, सर, मेरा नाम कुमार है, सर, मैं वकील बनना चाहता हूं, सर, गुड, कोट में इनसाफ के लिए लड़ सकते हो, तो जज भी जरूर बन सकते हो, समझ गया बेटा, बैट जाओ, सर, मेरा नाम शावन है, सर, मैं पुलिस वाला बनना चाहता हूं, पुलिस बनने क के लिए दस्वी भी काफी है तो वहीं डिग्री पास करके IPS के लिए प्रिपेर होके तुम इस भी भी बन सकते हो ठीक है तुम्हारा नम क्या है बेटा मेरा नम सूरिया है सर तुम फ्यूचर में क्या बनना चाहते हो CM. GM क्या? GM नहीं सर, CM. Chief Minister. पार्टी ओफिस है तो नहीं है हलो क्या बात है सुपा राजू आधी रात को मिटिंग क्यू बुलाया है अरे आपको पता नहीं क्या दस दिन में इलेक्शन का रेजल्ट्स है सर वहीया कुछ तो आया होगा उसे देखके मैडम को थोड़ा टेंशन आ गया होगा वही बात है ना? वजय यही होगी सर और क्या होगा? अरे आपके एक इशारे पे आपके लिए काम करने के लिए आपके पिछे शुपा पार्टी में शामिल करना होगा तब ही हम सरकार बना पाएंगे अब हम सबको क्या करना होगा मैडम? आपके एक इशारे पे आपके लिए काम करने के लिए आपके पिछे सौ लोग हैं जो कुछ भी कर सकते हैं उनको ठुकरा के इतनी भारी बारिश में अगर आप मुझे ढूनते हुआ हैं तो मैं समझ सकता हूँ मैटर कितना सीरियस है बोलिए बाशा आपके लिए क्या कर सकता है राज्य भर में जीतने वाले उन इंडिपेंडन्ट केंडिडेट्स की उपर हमें जल्द से जल्द ग्राउं लेवल पर काम शुरू करना होगा विपक्षी पार्टी कोशिश करें उससे पहले हमें हैं उनको खरीदने की कोशिश करनी है आज इस सुम्र में भी इतने सालों से मैं एक विपक्ष की पार्टी ही चला रही हूं बार्षा इसलिए चाहे कुछ भी हो जाए सरकार तो हमारी ही बननी चाहिए बार्षा आपकी बात सही है मैडम लेकिन इस दर्मियान सरकारी पार्टी से मिला हुआ वो गुंडा दुरगा हमारी तरफ आने वाली इंडिपेंडेंट्स को अपनी तरफ नहीं खीचेगा इसकी क्या गैरेंटी है काटने वाले कुटे को बांध के रखते हैं इसलिए इस बार उसके उपर नॉन बेलेबल केसिस लगवा कर उसे जेल में बंद रखा है इसका मतला हमारे लिए कोई खत्रे की बात नहीं है ना मैडम इस काम को अंजाम देने के लिए तुम्हें एक काम करना होगा क्या करना है बोलिए बेड़वी सेंट्रल जेल में एक कैदी है आट-दस आद्मियों को जेल भेज कर उसे मरवाना हुगा नाम क्या है उसका दुरगा आड़ के लिए अन leavा इस्के लिए किसख में खत्रमची अक्यों कि कि एि लुग कुमुपँें। कि ए लुग कंशपँें। आ लेट। कर दो कर दो कर दो इड़ पीड़ यक चाल जड़ जाना नाव सी यक बाल यग झाड़ हो एग एग जटको बिली आप फ्रॉब लोग, इative घ questa घार! answers परार। ocर दो अरोके अरी गारदा जदे इए परंग थंस बहां पर आनो ऑ्रॉश क्यों थे अश्य कर दोफ एक ब आप उसे मुझ पर छोड़ दीजे मेडम मैं देख लूगा यह जेल है कोई PUBG खेलने का ग्राउंड राउंड नहीं समझ गया बोल क्यों नहीं रहा है क्यों मारा उन लोगों को नजरे नीची करो काईदे में रहोगे तो फाइदे में रहोगे मुन्ना नहीं तो मेरे बारे में तुम जानता नहीं हो सीधे की हाड जेल में फेंक दूँगा एई तुम लोग क्या देख रहे हो इसे ले जाके सेल में डाल दो जेलर साब क्या हुआ बाशा बात क्या है मैं अपने दस छोगरों को आपके जेल भीज रहा हूँ इस बार किसे टपकाना है दुर्गा नाम है उसका दुर्गा बोले तो वो सरकारी पाटी का आदमी है ना आज आप वही है उसको उड़ाने के लिए अपोदिशन वालों से कितना लिया है और उसमें मेरा कमिशन कितना है हमेशा की तरह आपके अकाउंट में ट्रांस्पर हो जाएगा स्टेट में इस बार भी हमारी सब्ताने वाली है इसलिए कल मेरे फार्म हाउस पर आप सब के लिए एक पार्टी रखी है हलो सर, सीम सर सिंट्रल जिल से जिलर मधुसुदन बोल रहा हूं सर आपको एक खास बात बताने के लिए ही मैंने फोन किया क्या बात है बोलो जिल में आए हुए आपके लोगों को मारने के लिए उपोदिशन वालों ने सुपारी दिया है सर अगर आपको आपके लोगों की जरूरत नहीं है तो मैं बीच में नहीं आऊँगा लेकिन अगर आपको इनकी जरूरत अभी भी है तो अपनी जान पर खिलकर भी मैं उन्हें बचा लूँगा अब आप बताईए आप किन लोगों को मैं बचा लूँगा या फिर उनके हवाले छोड़ दूँ बजे ज़रा दस मेट का टाइम देजे ठीक है सर, मैं आपके कॉल का इंतजार करूँगा हलो मामा, बोलिए जेल में दुरगा को उड़ाने के लिए आपोजिशन वाले प्लान कर रहे है वो अभी भी हमारे लिए कोई काम का है क्या अरे मामा, अब पूरा काम उसी के हाथ में है मामा अगर हाथ पर हाथ धरे बैठे रहे तो वो पार्टी फिर से सत्ता में आ जाएगी तो फिर वो हमारे किस काम कर रहेगा इस बार जैसे आप सोच रहे हैं, सत्ता हमारे हाथ में नहीं है मामा 70% उन्ही के फेवर में है ये बात तुझे कैसे पता इलेक्शन सर्वे रिपोर्ट्स में वो हमसे ज्यादा स्ट्रॉंग है मामा अगर वोर्ट्स काउंटिंग में भी वो हमसे आगे निकले तो हमें कुछ और MLS की जरूरत पड़ेगी मामा अब उनको धमका के डरा के हमारी पार्टी में लाने के लिए हमारे लिए दुर्गा ही लास्ट आप्शन है मामा और हमारे दंदे में तो गधे को भी बाप बनाना पड़ता है और हमें अगर गव्मेंट फॉर्म करना है तो किसी भी हाल में हमें दुर्गा चाहिए मामा एलेक्शन रिजल्ट जब तक डिकलिया नहीं होते जेल में मेरे आदमी का बाल भी बाका नहीं होना चाहिए वो सबब मुझे पर छोड़ दीजिए मैं देख लूँगा लेकिन आपके आदमियों को प्रोटेक्ट करना है तो बहुत बड़ा अमांट खर्च हो सकता है सर वो मैं देख लूँगा सर मेरा एक छोटा सा डाउट है सर क्या डाउट है आपने दुर्गा को मरवाने के लिए पैसे लिए थे न अब बचाने के लिए पैसे ले रहे हैं ये बात मेरे पले नहीं पड़ी सर मुझे थोड़ा कनफ्यूजन हो रहा है पागल कहीं इसी को अंग्रेजी में पॉलिटिक्स बोलते हैं और हमारी भाषा में बोलते हैं राजनीती समझे ये लोग फिर से जेल में आ गए ना अब लगता है जेल में कोई बड़ा कांड होने वाला है उसे कब मारने का सोचा है वो सके तो आज ही आज छोड़ देना कल विजिटिंग आवर से मुम्किन नहीं होगा वर्सों मारने का प्लैन बनाओ ठीक है फिर लेकिन एक बात अच्छी तरह से समझ लो दुर्गा को मारने के लिए मैं तुम लोगों को आदे घंटे का टाइम दे सकता हूं आदे घंटे में ही काम निप्टाना होगा और अगर नहीं मार सके तो उस दुबारा मारने का मौका नहीं मिलेगा जाओ यहीं मिलेगा यहीं मिलेगा आजय होगो क्यों रिश्याम तब ही मेरे आदमी को खुर के देख रहा हा था, अब मुझे मुझे भी देख लेए एग बार एए, बहरा है क्या आखे निकालकर कोटिया खेलूगा एए है बोलना तेरे से बात करें ले रे समझ में नहीं आदा भाई क्या बोले ले एए देख ना एक बार देख मुझे मेरे बारे में तुम जानता नहीं हो जीज़े की हार जेल मैं फेंग दूंगा है तुछ से मिल ले कोई आया है मिल ले कर दो कर दो कर दो मिलने का टाइम हो गया चलो निकलो यह से चलो टाइम हो गया चल शिवा तो निकल मैं बाद में आदा कपड़ा शिवा भावना कैसी है देखा अभी याद आये ने तुझे उसकी मुझे लगा तुब भूल गया था वो दुर्गा वाशिंग एरिया में है बिना गड़बड किये उसे टपका देना वो दुझे लुझे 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 वोरे टपका है यह अरी एक रहाँ जज सकता है एक Almost अजयर वे एक गहाँ एक बाँ एक रहाँ वे खिए एक बाँ याँ वाँ हुए हईएएएएएँ अझनल-खाफ्स भाफ्स यूजू है इज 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 इंग इज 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 इंग पाम ओाम ओाम अँड़ आएखवाँ पाम ओाम ओाम फॉॉॉॉॉ प्रॉॉॉॉ वॉॉॉ अबाएखअ अबाएख़ पाम यह जो जो ठाँ घट सब्सक्राइब करना निए मंगें निए फिरू दिन के सेल में टाल दो आह जेलर साब गण्यो बासा… तुनीन दस लोगों को भेजोगे न तो भी जेल में उस दुर्गा को नहीं मात सखोगे ग्या हुआ जेलर साब? है क्या हुआ हैद तुमने जिन दस लोगों को भेजा उन्हें उसमें उससे पूट्य की तरह पिटा मुझे तो लगता नहीं है उनमें से एक भी जिन्दा बचेगा आई दो जिल के अंदर एसी बचकानी हरकत मत करना जिल के बाहर ही निपटाओ फ्लानिंग जिल के बाहर करो रखो फोन आपने जो यकीन मेरे उपर किया था मैं उससे निभा नहीं पाया मैटम आप ये गन लीजे मैटम इस गन से मुझे अभी इसी वक्त यही बेमाद दीजे नहीं तो मुझे एक और मौका दीजे मैं खुद जेल में जाकर उस तुर्गा को मारूगा अगले हफते इलेक्शन के रिजल्ट आने वाले हैं अगर रिजल्ट मेरी फेवर में नहीं आए तब बताऊंगे के तुम्हें किस को मारना है मेरा नाम दुर्गा है सूरिया कल मुझे बचाने के लिए थैंक्स तुम्हारे बारे में सुना था तुम किसी मर्डर केस में जेल आये हो सूरिया अगर तुम मेरे साथ काम करना चाहते हो तो कहो मैं तुम्हें इस जेल से बहार निकाल सकता हूँ और तुम्हारे उपर जितने केसेज हैं वो सब मिटा सकता हूँ वो कैसे मेरी सरकार में अच्छी जान पहचान है अगर तुम हमारे साथ काम करना चाहते हो तो कहो हमारी पार्टी सत्ता में आते ही तुमारे उपर से सारे केसे जटवा दूँगा तुम सच में मेरे उपर से वो केस निकलवा दोगे तो मैं तुमारे साथ मिलकर कुछ भी करने के लिए रेडी हो तो आज से हम दोनों फ्रेंड्स अच्छा उस दिन वो लोग तुम्हें मारना क्यों जा रहे थे ओपोजिशन वालों तो मुझे कई दिनों से मारने की कोशिश कर रहे थे क्योंकि उन्हें इस बार जेल में मौका मिल गया इसलिए वो मुझे मारने आ गए अगर उस दिन वो लोग तुम्हें मार देते तो क्या होता जेल में तुम्हारे जैसे अच्छे फ्रेंड को खो देता हूँ I don't know why I blame myself Hold it for me Hello मैं दुर्गा बोल रहा हूँ बोलो दुर्गा यहां जेल में मैं गात्मी से मिला हूँ किसी छोटे मोटे मुर्डर केस में अंदर आया है लेकिन उसकी हिम्मत अलग ही लेवल किये भाई वो तो ठीक है लेकिन क्या वो हमारे काम आएगा बेशक वो हमारे काम आएगा भाई ठीक है इस बार election results अगर हमारे favor में नहीं आए तो तुम्हें बाहर आना पड़ेगा ठीक है भाई तब मैं मामा से बात करके तुम्हारे साथ उसको भी बाहर लाने का प्लाइन करोड़े हमारे टीक है अश्य तुम्हार आए छाहर लाए वह्म्हार जाए प्रेव्पिश्ड़े बाहरे वह्म्हार के वहाद़े यहां आए बाहर भाई यहार बाहरा देखो सुर्या, यह सोसाइटी नहीं बदलेगी, ना ही जनता, यह सौ साल के इतिहास में तुम्हें कभी लगा है कि वोट दालने का तरीका बदला है, हमें क्या लेना है सुर्या, मेरी बात सुन, यह सब अभी से छोड़ते हैं देखो शिवा, जैसा तु बोल रहा है, यह समाज नहीं बदला होगा, पबलिक ने वोट देने का तरीका भी नहीं बदला होगा, लेकिन पबलिक को पालने वाले नेता लोगों को हमें बदलना है यार चालिस दिन के इंतजार के बाद हुआ परदाफाश जीते हुए उमिद्वार जश्न मना रहे हैं, तो हारे हुए उमिद्वार उसकी वज़ा डूढने में जुट गए हैं जनता के वोट ये बता रहे है कि उन्हें किसी से कोई बैर नहीं दोनों मेजर पार्टियों को इलेक्शन में लगभग एक समान वोट मिलें हैं राज्य के पूरे 120 स्मेली सीटों में से सरकारी पार्टी को 48 सीट मिलें हैं वही ओपोजिशन पार्टी को 52 सीट मिलें परिखन होने तक सब को इंतिजार करना होगा. यह क्या है सर, इस बार ऐसे कैसे हो गया? अब हम क्या करेंगे सर. ας बार्य भी गवर्मेंट हमारी ही बनेगी. मैडम इस बार सरकारी पाटी से आपकी पाटी लीड में हैं. इस बार में आपका क्या कहना है? जनता को अब हमारे उपर यकीन आ गया है इसलिए इस बार हमारे पार्टी लीड में है थैंकियो मेडम, सीएम राम मोहन राउजी का फोन आ है बोलिये एक्स सीएम राम मोहन राउजी कैसे लगे आपको इस बार के इलेक्शन के नतीजे इस बार चार सीट आपको ज़्यादा मिली है ऐसा सोच कर यह मैं समझे कि जीत आप क्यों ही है मिस शामला भारती जी आपको सरकार बनाने के लिए आपकी पार्टी का और दस एमलेज की ज़रूत है अगर दस एमलेज को खरिड़ दया तो भी दस दिन के अंदर शक्ति परिक्शन के लिए उनका वहाँ उना बहुत ज़रूरी है तो जाहिर है क्या आपके पार्टी को मेरी पार्टी से बली चार सीटे ज़रादा आई है या मेरी पाथी को चार सीटे कमा ये तो भी आखिर में असेंबली में है आपकी जगह हमेशा की तरह विपक्ष में ही रहेगी ये बात पत भुलियेगा मिस शामला भार्ती जी ठीक है राम मोहनराल जी इस बार संसद में हम विपक्ष में रहेंगे या आप विपक्ष में रहेंगे देखते हैं गुडलाग ये जानते हुए कि हमारी पार्टी लीड में है ये राम मोहनराव कॉन्फिडेंटली कह रहा है कि हमारी पार्टी जीत नहीं सकती इससे ये साफ पता चलता है कि हमारी पीठ पीछे साजिश हो रही है हमें एक leading party है हमें हमारी party को सत्ता मिलाने के लिए उन 20 independence को हमारी party मिलाने का कोई न कोई तरीका ढूनना होगा हमें उन 20 लोगों को जल्द खरिदना होगा मैडम और उसका केवले की रास्ता है पर जल्द से जल्द बुलवाईयों से. कल्यान प्रसाद को फोन करके कोहो कि तुरंद मेरे फार्म हाउस पर आकर मुझे से मिले, ठीक है सर. लगता है सब लोग आ गये हैं, तेरी वज़े से ही लेट है, हाँ, रुको, रुको. नवस्कार मेडम. मेडम, डिरेक्ली पॉइंट पर बात करेंगे, इससे दोनों का टाइम बचेगा. मैं भी सीधे पॉइंट पर आकर बात करूंगी, आपके 20 एमिलेस को हमारी पार्टे को समर्थन देना होगा. इसके लिए आपके एक-एक एमिले की कीमत बताएगे. एक-एमिले ने अपने मदान क्षेत्र में जीतने के लिए तकरीबन 50 करोड रुपए खर्च किया हैं. एक-एक-एमिले को 100 करोड दे दिजिए. क्या मतलब? एक-एक-एमिले को 100 करोड? मतलब, इसके हिसाब से 20 एमिलेस को 2000 करोड? हाँ मैडम. इतना क्यों? मैडम को सोच रहे हैं, क्या? नहीं ना? इसलिए, जैसे चीजों के दाम बढ़ गया हैं, वोटर्स ने भी अपने रेट बढ़ा दिये हैं, मैडम. एक-एमिलेस पर 1000 रुपए में मिलने वाले वोट, अब 5000 में मिलते हैं. यहां कोई भी केंडिडेट को देखके वोट नहीं डालता, मैडम. वोट डालता है, कैश देखकर ही. मतलब, आपके एमिलेस को, हमारी पार्टी को समर्थन देना है, तो आपको 2000 करोड देने होंगे. सही कहां? 2000 करोड नहीं, मैडम. तो फिर? 2500 करोड. मतलब, 5000 करोड रुपए? येस. वो 500 करोड किसके लिए? वो मेरा कमिशन है, मैडम. आपका कमिशन 500 करोड है? जी, मैडम. मैं आपको कोई प्यास टमाटर थोड़ी न बेच रहा हूँ. इस राज्य की सत्ता 5 साल के लिए दे रहा हूँ आपको. इसके बदले में, एक छोट इसी 500 करोड की रुखम कमिशन लेने में कोई गलती नहीं है, मैडम. सत्ताधारी पार्टी का फोन. अगर मेरा प्रोपोजल आपको जमता है, तो फोन काट दूँगा. और नहीं तो, इस बार फिर से उन्हीं की सरकार बनेगी. सोच लिजे. सर, कल्यान प्रसाजी मेरा कॉल कट कर रहा है, सर. फिर से ट्राइ करो. ओकी, सर. सर, फोन स्विच आफ आफ आ रहा है, सर. ठीक है, उसे वोइस मेसेज भीज़ दू. ओकी, शियो, सर. आपने 25,000 करोड मांगे, जो मैं दे रही हूँ. कोई गलती नहीं होनी चाहिए. शक्ती परिक्षन वाले दिन हमारे 20 MLA's, आपके पीछे दो महिलाते हुए चलेंगे. आप जहां साइंग करवाएंगी, वहां करेंगे. अब आप CM PART की शपत लेने के लिए तैयारी कीजिए, मैडम. लेकिन उसके पहले हमें एक काम करना है. वो क्या है, मैडम? आपने मुझ से हाथ मिला लिया है ये खबर, राम मोहन राव को जरूर पता चल जाएगी. हमें हमारे MLA's को सेफ रखना होगा. इसलिए उन सभी MLA's को राम मोहन राव से सेफ रखने के लिए, मैंने बैंगलूरू में एक स्टार होटल पूरा बुग कर लिया है. शक्ति परिक्षण होने तक वो सारे उधर ही रहेंगे. आपके MLA's के साथ हमारे MLA's को भी मिला कर उधर भेजेंगे तो वो सब साथ में वहाँ सेफ रहेंगे. आपकी बात सही है मैडम, पर उस राम मोहन राव के डर से सिटी से इतिनी दूर बैंगलूरू में MLA's को रखने की जरूरत नहीं है मैडम. वो क्या है ना, शहर के बीचो बीच मेरे कंट्रोल में एक जगा है जिसके बारे में किसी को नहीं पता. ये दस दिन हम अपने MLS को वहीं चिपाएंगे, तो ठाइम भी सेफ होगा, और अपने लोग अपने ही साथ हैं, ये भरोसा भी रहेगा. लेकिन उतनी सेफ प्लेस इस सिटी में कहा है? सॉरी मैड़ा, शक्ती परिक्षन होने तर उस जगा के बारे में मैं आपको भी नहीं बताऊगा. ठीक है फिर, आपके MLS के साथ हमारे MLS को भी आपकी बताई हुए जगा पर भीजूंगी, देखना कोई भूलना है. ओके मैड़ा, सत्या. हाँ सर. सर, शामला भार्ती जी ने कलियान परसजी को 2500 करोण में खरीद लिया? अब हमारी हालत क्या होगी सर? हमारी सरकार गिल गहीं क्या? सर, इलेक्षन में मैंने 100 करोण खर्च किया, अब मेरा क्या होगा सर? हमारे क्या होगा सर? बस चुपो जा. परिशान होने की ज़रोत नहीं है शक्ति परिक्षन में अभी टाइम है मैं जानता हूँ मुझे क्या करना है आपकी बात मुझे समझ आ गई अभी मुझे क्या करना है बोलिए अनफिशली किसी भी आलत में दुरगा मुझे जेल से बाहर चाहिए चाहे जितने भी पैसे लग जाएं तो रंट जेलर से बात करके काम को अंजाम दो ठीक है मामा, पर एक रिक्वेस्ट है बोलो क्या है? दुर्गा के साथ एक और आदमी को जेल से बाहर निकलवाना है मामा कौन है वो? उसका नाम है सूरिया उसकी गत्स, उसकी हिम्मत, वो अलग ही लेवल की है हो सकता है लेकिन किसी भी अंजान आदमी के उपर इस तरह से आख मून कर वरोसा कैसे कर सकता है ये स्टेट गवर्मेंट का मामला है अगर कुछ गलत हो गया तो मेरा पूरा पॉलिटिकल करियर खतम हो जाए मेरा यखिन कीजिए ममा, हमारे गवर्मेंट को गिरने से बचाने के लिए इस आपरेशन में दुर्गा से ज्यादा वो ही एक्टिवली काम करेगा ठीक है, अगर तुम उसकी इतनी तारीफ कर रहे हो तो काम खातम हो तो इन दोनों को फिर से जेल में डान दूँगा मैं अभी उससे जरूर मिलना चाहिए हलो मडम, मुझे आपका इंफोर्मेशन देनी है हां बोली जेल से दुर्गा भाग गया है अपने एमेलेस को सब्सक्राइब इनको अभी छोड़के आपने वो पार्टी को इंफोर्मेशन क्यों दे दिया सर वो लोग आपस में लड़के मरेंगे तो ही ना हम जैसे लोग सेफ रहेंगे आज रात यहीं पर रुखना कल सबरे आट बजे मामा से मीटिंग हो सकती है मैडम कल रात ही मैंने अपने सभी लोगों को सेफ जगा पर शिफ्ट किया है और यहाँ वो सारे लोग बहुत ही इंजॉय कर रहे हैं वो ठीक है पहले मेरी बात सुनिये बोली मैडम सरकारी पार्टी वाले जेल से उस दुरगा को बाहर लेकर आए हैं मैं नहीं जानती तुम क्या करोगे लेकिन हमारे सभी अमेले सेफ रहने चाहिए मैडम दुरगा जैसे दस लोग भी जेल से बाहर आ जाये ना तो भी हमारे अमेले स कहां है पता लगाना मुश्किल है फिर भी सामने वाली पार्टी प्लाइन कर रही है तो इसका मतलब हमें संभल के रहना है आप टेंशन मत लीजे शक्ती परिक्षन होने तक उनको ही नहीं आपको भी आपके अमेले स कहां है पता नहीं चलेगा ऐसा प्लान किया है ठीक है जो भी करो संभल कर एलेक्शन रिजल्ट के बारे में इस बार भी मेरा अंदाज़ा गलत दिखला लगता है सत्ता हाथ से जाने वाली है तुम दोनों को क्या करना ये तुम सोचो चाहे जितने पैसे खरच हो जाए लेकिन उस शामला ने जिन 20 इंडिपेंडेंट एमेलेस को खरीदा है वो किसी भी तरह मुझे चाहिए तुम लोगों का क्या प्लान है बताओ क्या करोगे उन सब को किडनाप करेंगे सर किडनाप? हाँ सर 20 इमेलेस को किडनाप करना तुम्हें स्कूल के बच्चों को किडनाप करने के जैसा लग रहा है क्या? 20 इमेलेस नहीं सर आपकी पार्टी से जीते हुए 48 MLS के साथ पूरे 120 MLS को आपके बैंगलूरु वाले फार्म हाउस में बिना बंदी बनाए इस बार आप CM नहीं बन सकते हैं सर आपकी पार्टी से जीते हुए 48 MLS के साथ लेकिन हमारे MLS के वो तो हमारे ही लोग है न राजनीती में सब कुछ हो सकता है सर, सब कुछ जायज है सत्ता का पलड़ा जिस तरफ है, वो उस तरफ चले जाएंगे यहां जीतने से ज़ादा सत्ता जरूरी है सर अभी की सिचुएशन में अपने MLS को हमें ही बचाना है सर इसलिए हमें उनके साथ हमारे MLS को भी बंदी बनाना ही होगा सर तुम्हारा प्लान सुनने में तो ठीक ही लग रहा है लेकिन आप पोजिशन MLS को किड्नाप कैसे करोगे? यह मुम्किन है क्या? सत्ता की जंग हर कोई जीतना चाता है पर जीत सिर्फ एक की ही होती है और उसी को वीर कहते है मैंने आपको जिसके बारे में बताया था यह वही है सर तो ज़रा बताओ कि शुपकाम का महरत कब है? इस शुक्रवार को ही आपके सभी MLS को बस में बिठा के दुरगा को सौंप दीजिए दुरगा उनको बैंगलूरू हाइवे के एक धाबे पर लेकर आएगा इसी बीच ओपोजिशन के सभी MLS को किद्नाप करके लाने का जिम्मा मेरा होगा लुट? तुमारे प्लैन के साथ तुमारा कॉन्फिदेंस भी मुझे अच्छा लगा इस बैग में दो करोड है इससे सिर्फ एडवांस ही समझो जैसा सूचा है अगर काम वैसा ही हुआ तो तुमारे उपर जितने भी केस से उनको हटाने के साथ ही इस तरक के कई बैग्स तुम है मिलेगे इस बार भी आप ही CM पत की शपत लेंगे उसके लिए तयार रही है कल्यान परजाद के फोन का लास्ट को लोकेशन कल रहा ती 11 बजे का गुलजार हाउस में दिखा रहा था तभी से लेके अब तक वो किसी के टच में नहीं है तो फिर वो पक्का गुलजार हाउस में ही है हाँ बोलो मैडम आपके लिए एक बैड निउस है गुलजार हाउस में ठहरे हुए आपके सभी अमेलेस को सत्तावाली पार्टी के लोग किड्नाप करने की कुशिश कर रहे है आप फॉरण उनको वहां से कहीं और शिफ्ट करवाईए ने तो सीएम नहीं बन पाएंगी लेकिन तुम कौन हो आपका हितैशी के लिए बैठी आप लोग अंदर बोलिए मैडम कहां है आप मैं नहीं बता सकता मैं सीरियसले कुछ पूछ रहे हूँ उसका सीधा जवाब दीजिए मैं भी सीरियसले ही बोल रहा हूं मैडम नहीं बता सकता आप सब गुलजार हाउस में है ये बात में अच्छी तरह से जानती हूँ वो कैसे मैडम गुगल मैप पे भी सर्च करने पर इस जगा के बारे में किसी को पता नहीं चलता सिर्फ मुझे ही नहीं बलकि सरकारी पार्टी वालों को भी पता है कि आप सब कहां चुपे हो अब क्या करें मैडम जी मैडम बाशा, तुम्हें मेरा एक काम करना होगा बोली मैडम हमारे सब ही आमेलिस को हम अरजेंटली एक बस से बैंगलोर रिसॉर्ट में शिफ्ट कर रहे हैं हमारी बस सेफली बैंगलोर पहुँचे तब तक तुम्हें उसे फॉलो करना है ठीक है मैडम मैं बिल्कुल सही लोकेशन में पहुच के हूँ मैडम ठीक है हमारे लोग वहाएंगे वेट करो ठीक है मैडम हाँ बोली मैडम बस आ गई है आप सब तुरंत वहाँ से निकल जाएए ठीक है मैडम बस आ गई है चलिए सब लोग बस में बैगिए मैडम सब लोग बस पर चड़ गए मैडम अभी निकल सते हैं क्या मैडम ओके मैडम बोलो सुर्या दुर्गा हमारा प्लान सक्सेस हुआ अब सब हैमिलेस मेरे कब्से में है तुम हाइवे के धाबे पे वेट करो मैं पहुचता हूँ ओके क्या रहे कुछ पता बोली मैडम बस निकल गई है और थोड़ी ही देर में बैंगलोर हाइवे एंटर करेगी अगर कोई भी हमारी बस को फॉलो करता हुआ दिखे तो उसे वही मार देना मैडम हमारे मेलाइस की बस अभी सामने से क्रॉस हो गई है तुम ध्यान से हमारी बस को फॉलो करना ठीक है ठीक है मैडम एई चलो रहे बॉलो बाशा हा मैडम अभी हमारी बस हाइवे के बाजू में एक धाबा के पास रुकी हुई है नाइट जर्णी है ना बाशा चाय कॉफे पेने के लिए रुके होंगे अब इतना भी फोन करके बताऊगे मैडम मैडम अब क्या हुआ बाशा हमारे बस के पीछे ही एक और बस आके रुकी है और एक बस हाँ मैडम देखने में तो सरकारी पार्टी की एमेलेज की बस लग रही है क्या सरकारी पार्टी की एमेलेज की बस हाँ मैडम पक्का उनी लोगों की बस है मैडम सच में लेकिन उनकी बस वहां क्यों आई है पता नहीं चल रहा है मैडम जैसे हम अपने MLS को बैंगलोर भेज रहे हैं वैसे ही वो अपने MLS को शायद किसी सेफ जगा पर भेज रहे होंगे हो सकता है फिर भी दोनों बस एक ही जगा पर एक ही समय पर ये कैसे हो सकता है तुम्हें काम करो बाशा हमारे MLS की बस वहां से सुरक्षित निकल जाए तब तक उनकी बस पर तुम कड़ी नजर रखने है ठीक है मेडम पुलो बाशा हमारे बस ट्राइवर ने सरकारी पार्टी के बस यवठ दृगा को माके उनकी बस को भी हमारे बस ट्राइवर ही ड्राइव करके ले जा रहे है मेडम, वाट, उनकी बस को हमारे ड्राइवर क्यो ले गये हैं, मुझे भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है मेडम, ठेक है, मैं अपने ड्राइवर को फोन करके पता लगा लोगी, पहले तुम हमारी बस को फॉलो को, ओके मेडम, अन्वर, क्या कर रहे हो तुम लोग, कुछ अपने ड्राइवर नहीं है, कोई क्रिमिनल्स हैं, उनका पीछा करो, स्टॉप थेम राइट नहीं है बोलिये, शामला जी, इस वक्त कैसे याद किया? बड़े रिलेक्स्ट मूड में लग रहे हैं आप, एक शौकी न्यूज सुनाओ आपको बताईए क्या है वो? अभी तक मैंने सूचा कि संसद में आपके और मेरे बीच में स्पर्धा है लेकिन हमारी इस पर्धा में किसी तीसरे नैंट्रिली है उसने क्या किया है? अगर ये आपको बताऊंगी तो बहुत बड़ा जटका लगेगा बहुत तीसरे काउन है और उसने क्या किया है ये आप बताईगी तब ही तो पता चलेगा कि मुझे बड़ा Ξटका लगेगा या नहीं जेल में से आपने एक जानवर को बाहर निकल वाया मिस्टर राव उस जानवर को मार कर उस तीसरे ने हमारे MLS के साथ आपके MLS को भी किड्नेफ करके वहां से भाग गया है मिस्टर राव अगर मुझे पता चला कि उस तीसरे और आपके बीच में कुछ कनेक्शन है तो मेरी एक बात याद रखना, आपका पॉलिटिकल करियर, मैं पूरी तरह से बर्बाद कर दूंगे, विस्टर रामोहन राथ क्या हुआ मामा? उस दुर्गा को कॉल कर वो फोन नहीं उठा रहा है उसके फ्रेंड को कॉल कर मेरे पॉलिटिकल करियर में ये फरस्ट टाइम है जब मैंने किसी पर यकीन करके धोका खाया बोल कौन हो रहे तू? बोला था ना, ये सत्ता की जंग हर कोई जीतना चाहता है लेकिन किसी एक को ही जीत मिलती है उसी को वीर कहते हैं अब वो जंग शुरू हो चुकी है वीर कौन है और वो जंग किस मकसद से कर रहा है आगे आगे तुमको सब समझ में आएगा तब तक के लिए वेट एंड सी मैंने कब सोचा था मेरी जिंदगी यूँ बदल जाएगे सब कुछ इतना अच्छा था एक अच्छा पती, दो प्यारे बच्चे लेकिन तंबाकों ने सब कुछ बदल दिया अब इस फैलते हुए कैंसर को मेरी चहरे से काटना पड़ेगा कुछ भी पहले जैसा नहीं होगा ये कौन सी जगह है ये कौन सी जगह है बैंदूरू रिसॉर्ट बोले थे गलती से किसी और रूर पर तो नहीं आ गए घरना जंगल लग रहा है ये तो सर वो क्या है किया तुम पर भरोसा करके काम सूप दिया इसके लिए तो मुझे खुद को जूते मारने चाहिए अपना ये चेहरा फिर मुझे कभी मत दिखाना पता नहीं कहां से एक अंजान आदमी को लाकर मेरे सर पर बठा दिया अब देखो उसने क्या किया है सुरी मामा मर जाओ जाकर उस धीजीपी को फोन करके फाम हांस मैंने के लिगो ओके मामा क्या रहे हमारी पार्टी जॉइन करने के लिए इस जंगल में आ गए तुम्हारी पार्टी माने के नवबत को आईगे हमें लीड में हम है बोलकर तुमसा लोग हमारी पार्टी मा आ गए देख लो कुछ हकल है कि नहीं जितने वाली भी अपनी ही पार्टी है है रुक जाओ क्या ही है इतना शोर कर रहे हो आपस में लड़के कुछ नहीं मिलने वाला हमें कुछ भी बोलिए लेकिन हमारी पार्टी को कुछ मत बोलना सुचगे सामने आओ और अपनी पार्टी की ताकत दिखाओ साइलेंस क्या सोच रहे हो जैसे जीमे आरा चिल्ला रहे हो अपनी मर्जी से अपस में लड़ रहे हो यह तुमारी आसेमली नहीं है यह जंगल है मेरा जंगल मेरा जंगल मेरा जंगल यहां कोई स्पीकर नहीं होगा माइक नहीं होगा ना ही वॉक आउट होगा हम सब हाइवे से तकरीबन थाइसो खिलोमीटर की दूरी पर खने जंगल में है बेटा तुम लोग नेक्सरलाइस्ट हो माओस्ट हो टेररिस्ट हो कौन हो बेटा तुम लोग वो सब कहां से पैदा हुए हैं तुम जैसे लोगों की गलती से ही वो लोग पैदा हुए हैं बेटा तेरी बात मैं मानता हूँ लेकिन मैं शुगर पेशेंट हूँ टाइम पर खाके अगर मैंने दवा नहीं लिया तो मेरी बोड़ी कापने लग जाती है बेटा तुम हेल्थ मिनिस्टर हो ना हाँ बेटा तुम्हारे पास बड़े हॉस्पिटल्स है फिर भी तुम्हें ये सब बिमारिया है तो तुम पब्ली का भला कैसे करोगे बेटा हमारे पेट में चुहें दौड रहे हैं पहले कुछ खाने के लिए तो दे दीजिए ये क्या खाना है ये तो जेल के खाने से भी बत्तर है क्यों रहें तेरी राशन की दुकान में यही चावल तो बिखता है फिर वो लोग कैसे खाते होंगे कभी सोचा है बस बेटा बस चावल खाने में कमी ही करनी चाहिए ज़ादा नहीं खाना चाहिए अच्छा तो फिर इतनी जायदात कैसे बना ली उसमें भी तो कमी कर सकते थे बर उसमें तो करोगे नहीं देखो बिटा, तुम्हारी बातें और कर्टूतें तो कमाल की हैं, लेकिन कमी है तो बस चहरा नहीं दिखाया तुमने, जरा वो भी दिखा दू तुझसे देखा नहीं जाएगा आपरे, इतना डरावना है तुम्हारा चहरा तो फिर देखो हाँ तो फिर दिखाओ ना हमारी जिंदगी को लक्षे देता है ये महाविद्याले, हमारे भविश्यों को भी रचता है ये विद्याले स्वामी विवेकानन ने कहा था कि देश का भविश्य यूआ पीड़ी के हाथों में है लेकिन यूआ होने के नाते हम क्या कर। देश के भविश्य से मुझे क्या करना है ऐसा बोल कर हम खुदी को स्वार्थी बनाती जा रहे है वोही तो हम लोगों की गल्टी है वोट देते हैं और गूल जाते है एक स्टूडेंट की हैसियद से फैबला करना का सावर्थिय आप में है उन लोगों को खड़ा करके पूछने का हग भी आपको है जब आप लोग ऐसा करेंगे तब स्वामी वेवेकानन की बात सच होगी कि देश का भविशे युवाओं के हाथों में है जाल खरीतने के लिए पैसे देंगे नाव खरीतने के लिए लोन दे अठरा साल की उमर होने के बाद ही हमारे देश में मत्दान का हक क्यों दिया जाता है जानते हो ताकि हम एक सही नेता को चुन सके लेकिन हम क्या कर रहे हैं हम बिना सोचे समझे और उनसे पैसे लेकर वोट डाल रहे हैं अगर ऐसा ही चलता रहा तो कल को आपके बच्चे और पिर उनके बच्चे हर किसी को इसी तरह की परिशानी होगी हमें अब बिना सोचे समझे और पैसे लेकर वोट डालने किस प्रथा को खत्म करना ही होगा और अगर हमने ऐसा नहीं किया तो सब का नाश निश्चित है आने वाली पीडी को हम ये बताएंगे कि वोट की जो ता ठीक है ठीक है उसके भाशन की वज़े से अपनी इमेज डेमेज नहीं होनी चाहिए सार हमें उनकी परवा नहीं करनी चाहिए वो लोग कुछ प्रॉबलेम नहीं करेंगे सार अपने किसी आतमी को बोलो इन पर जरा नजर बनाए रखे ओके सार दिल्ली से आते ही इनके बार से सिंग उनसे मिलने जाओ तो लाद मार के भगा देते हैं सुनो है साई हम पगल वाली स्टेट में गएते हैं नहीं से तो ये य। गयाता है। असा फ्लेक्सी क्यों लगा है? हाँ सर चलो लगए रहने दो सर फोटो अच्छी लगा है किसने इसको और कौन सर, वो स्टूडेंट्स ही है इन पोस्टर्स को देखकर वो MLA पका रियाक्ट करेगा रियाक्ट तो करेगा पर कैसे रियाक्ट करेगा वो पता नहीं चलिया जैसा भी रियाक्ट करें कोई भी प्रोग्लम आने तो हम सब का सामना कर लेंगे साथ भी जैसा आपने सोचा वैसा नहीं होगा शकल से तो पढ़े लिखे लगते हैं पढ़ाई की है तो नोक्री अच्छी नोक्री कर लेते हैसे पेस लगा के पोस्टर लगाने की गंधी अरकतें क्यों कर रहे हैं आप लो ये पॉलिटिक्स के चक्कर में क्यों फस रहे हैं ये एक दलदल है एक बार इसमें उतर गए न तो फिर इससे बाहर नहीं निकल पाओगे समझ गए न मतलब आपके नजर में वोटर की कोई value नहीं अरे बहुत सही कहा आपने आपकी नजर में वोटर की बड़ी कीमत है लेकिन हमें वोट की कीमत पता है यही फर्क है आपकी और हमारी सोच में एक बार वोट मेल गया ना फिर वोटर को कान पूछता है पांच साल के लिए आमी राजा, आमी मंत्री? मतलब आपसे सवाल करने वाला कोई नहीं है क्या? अब तुभी बताओ, जो लोग पैसा लेकर वोट डालते हैं, उनको सवाल पूछने का अधिकार है? अभी जो भी हो रहा है, वो इलेक्शन नहीं है, कलेक्शन है. हम वोट कलेक्ट करेंगे, वो पैसे कलेक्ट करेंगे, एक एक वोट का पांच हजार, डेल लाक वोट हैं, मतलब 75 करोड, उसके साथ दारू, बिर्यानी, नाजगाना, पोस्टर, पब्लिसिटी, इनके अलावा हमारे नेता को मिलने वाले गिफ्ट्स, ना प्रे, तकरीबन डे क्यों करें, उसको पूछने का हग नहीं है, क्योंकि उसने तो अपना वोट बेच दिया है, इसलिए मैं तुम लोगों को आखरी बार बोल रहा हूं, सड़क चाब गुंडा गर्दी से जिन्दगी शुरू की थी, अब स्टेट मिनिस्टर हूं, मुझे फिर से गुंडा बन इसके बावजूद भी अगर किसी ने रोका, तो तुम सब की डेट अफ बढ़ तो अलग-अलग है, लेकिन डेट अफ डेट एग हो जाएगी, याद रखना, चलता हूं, डालेंग, डालेंग, सब अच्छा ही हुआ है, टी स्टेट का एगवांस दे दिया है, अगले महने तुम्हारा सर, देखो, आपकी नजर में वोटर की बड़ी कीमत है, लेकिन हमें वोट की कीमत पता है, एक बार वोट मेल गया ना, फिर वोटर को कान पूछता है, पांस साल के लिए अमी राजा, अमी मंत्री, आज की ब्रेकिंग न्यूज, हम आपके सामने MLA कल्यान प्रसाची के बेईमानी का खुलासा करने वाले हैं, जो लोग पैसा लेकर वोट डालते हैं, उनको सवाल पूछने का अधिकार है, अभी जो भी हो रहा है वो इलेक्शन नहीं है, कलेक्शन है, तो तुम सब की डेट लेकिन डेट आफ डेथ ही हो जाएगी, जागा है, खुट कल्यान प्रसाची के मुझ से ये बाते सुनने के बाद, उन्हें मिनिस्चर के पच से ही नहीं, बलकि पाटी के हाई कमांड ने उन्हें पाटी से भी सस्पेंड कर दिया है, आपको बिना बताई पच से निकल दिय क्या ना इंसाफी है रहे हा, मैं एक बड़ा बदमाश हूँ, ऐसा ही बोल कर इन्होंने वीडियो में माल लिया, सब लफंगे लोगों के ये बड़े नेता है, लो खाओ, साब थूसो, और काम भी क्या है, खाना और सोते रहना और बचा ही क्या है, बाप रे बाप, कितने अबले दिखाए थे, वीट में टी स्थेट लूँगा, करनातक में कॉफी स्थेट लूँगा, अगली एलेक्षन में गोघुत वतले है, तो मैं होम मिनिस्टर बनुगा, तुम होम मिनिस्टर की बीवी बनोगी, बाद में सीम और मैं सीम की बीवी तो निठ सब्सक्राइ कि मुझे युँ जी तुम तो मुझे स्यएम की बीवी बनना चाहते थे दुम तो खुदी सीम नहीं बन पाए अब ही देखो नामः की बीवी बनगर बैठी हूं यहां पर मैं सोच रहे थे सियाम की बीवी बनने के लिए क्या करना पड़ेगा कि देखते क्या हो जी बताओ ना क्या करना है बहुत बोल चुके हो आप ज़ा आप ज़ा आफ कीजिए सर अपने लोगे मशली पकड़ना सीख रहे हैं गल्ती से आपके ओपर गिर गिर गिया आप जाईए सर सर्णी पकड़ते समाएं समंदर में सब मशलियां तो नहीं पकड़ सकते ना सर हमारे हाथ में आई हुई मशली पकड़ेंगे गलत मत समझिये अब जाएए कि अ है'M कि दुख को गेहा हैं लोगे! लोगेफवाएएएएएएष लोगे कार म्हाँवाएएएएएएए खर ङ effectively कैंट और स कांट भैरी ईच और जट्रै झाल जटैँ लगे! तर एए Ind Раз जट 직ड पांट खियां तुरी खिं से फाक सचा पड़ार जम झालियो झालियो? फटाएज बड़्स दो युट युट्स है अज अज प्रूब्स हर अज बड़्स हर अज आज प्रूप वुट थाएएएज वो धंडर स्ग्सेल्टबुब आडिक आपारी ते वियंग कुछराब से लियंग उन्यूटNews आफ प्यूटब आड़ आई बता किसने तुम सबको भेजा है बता जल्दी बता इतना हैरान क्यों है? मरा हुआ आदमी तेरे सामने जिन्दा कैसे खड़ा है यही सोच रहा है न तु? मुझे मारना तेरे बस की बात नहीं है ना ही तेरे बाप से हो पाएगा वोट देना हरेक का हक है उसे पैसे देकर मत खरीदो MLA एक representative होता है जो लोगों की समस्याओं को सरकार के पास लेकर जाता है बलकि ये नहीं कि वो शेतर का राजा बन कर बैठे जस्ट एक कर्मचारी है तुम सब कुछ भूल गये हो इसलिए याद दिलाने के लिए पोस्टर्स लगाए लेकिन तुम तो समझी नहीं पाए अब तक तो तुम्हें ही बदलने के बारे में सोचा था इस चुनाओ शेतर के MLA को बदलने के बारे में नहीं लेकिन अब बदलूंगा अगले election में चुनाओ के लिए ready हो जाओ अब की बार collection नहीं election होगा वोट फॉर विने वोट फॉर विने इसका नाम विने है अब हमारे चुनाओ शेतर से इंडिपेंडेंडिन उमी द्वार के रूप में कलियान प्रसाद जी के सामने खड़ा हो रहा है यहीं पैदा हुआ है आपकी तकलीफे जानता है पैसे दे कर आपका वोट नहीं खरीदेगा लेकिन आपके द्वारा डाले गए हर एक वोट को इंसाफ दिलाएगा इसे जिता कर तुम सब जीतना चाहते हो या फिर उस कलियान प्रसाद को वोट डलकर अगले पांच साल के लिए गुलाम बन कर जीना चाहोगे यह आपकी मर्जी है भाया अभी तक पैसे लेके वोट देते थे लेकिन अब भले काम के लिए वोट देंगे हम अभी तक हमें कोई ऐसा नहीं मिला जो हमारा साथ दे आप खड़े हो भाया इस बार हम वोट आप ही को देंगे ऐसा क्या यह आप लोग बैट कर ताज केल रहे हैं और वहां आपके जमने दूसरा लीडर खड़ा हो रहा है देखो पैसे लेकर वोट डालने वाली जनता के रहते इनकी परवा नहीं करनी है आपका बोया हुआ पेड़ आपको ही छाओ देगा आपका डाला हुआ वोट भवेशका फैसला करेगा अब किसे वोट देना है यह आप ही तैकी जी आपका जो डाला है शेह पंचर बना लो पंचर गाड़ी पंचर थिया आपका पंचर थी आपका बावू जला जाना है आप पंचर बना दो बनाना ना हे, आगे जाके ये हमारे गाओं का MLA बनेगा, पंचर तोड़ा खट से बना रहे तुम्हारे रोज जाने वाले रास्ते में अचानक तुम्हारी गाड़ी पंचर हो गई है, फर्क नहीं दिख रहा है क्या उसके साथ, जैसे गाड़ी पंचर हुई, तब ही पंचर वालू का आजिर होना अजीब नहीं लग रहा है वैसे तो, इलेक्शन में खड़े होना भी अजीब बात है, आप तो MLA बन जाएंगे, असे MLA में चले जाएंगे, अब पन तो तरी रह जाएगा ना हम तो गुंडगर्दी ही करेंगे, और करेंगे भी तो क्या होगा, मारना, काटना, जलाना और बलातकार करना हम किसको मारेंगे, किसको काटेंगे जानते हैं, तेरे दोस्तों को, तेरे दोस्त सूरिया को बहुत पुरी मौत मारेंगे बाद में बच्चे का कौन जानते हैं आप, आपके साथ खुंती हैं ना वो, गोरी गोरी लड़कियां, जैसे चाहे मज़े करेंगे, आयाशी करके मुंबई रेड लाइट एरिया में जाके बेज देंगे उनको, सोच ले ना, चलो रहे आप सब को कुछ बताना चाहता हूँ, लेकिन आप लोग गुसा मत हो ना, तो फिर तुम वो बात ही क्यों कर रहे हो, जिससे गुसा है, अरे वो बात नहीं है, अरे तो आप बता भी दो ना, मैं, मैं ये इलेक्शन नहीं लड़ूँगा, वाट, एह, सच-सच बताओ, क्या त इसा कुछ नहीं है, मैं ये इलेक्शन नहीं लड़ूँगा, बस, एह, तेरी आखों में मुझे डर दिख रहा है, क्या बात है, बोल, हाँ यार, मैं डर रहा हूँ, तो अब क्या करूँ, अगर जान का डर था तो, इस इलेक्शन में खड़ा होने के लिए तयार क्यों लेकिन मैं तुझे मारकर समोंदर में फैक दूँगा, याद रखना, कल शाम को तीन बजे, MRO आफिस, ये चलो रहे, पिड़े, कल हम तेरे लीवेट करेंगे, शे, पता नहीं कहा रहे गया, अपने आपको समझता क्या है वो, प्रसाँजी की, जैहो, फोन इस नॉठ रिच अईबल, मेंसज भी नहीं जा रहा, जैहो, सम्हाल के रखना, बात के कारिकरम में काम आएंगे, नमस्कार वोटर महराज, आपके अन्मोल वोट, आप मुझे ही देंगे, देंगे ना, आप ही देंगे, अच्छा मोहुर्त निकलने से पहले, नॉमिनेशन करके आता हूँ, नमस्ते विने को फिर से कॉल कर रहा हूँ, इतना टाइम होगे अभी तक नहीं हाँ चोटे भाई, आपके केंडिडेट अभी तक नहीं है, ना, राहुकाल शुरू हो चुका है हम तुम्हें अरेस्ट करने आए है, हमी जोनों बताते हैं सूर्या, सूर्या सूर्या पायर देख अपना पकड़ रहा है इसे सर ये सब यह हो रहा है सर हो रहा है नहीं, जो हुआ है वो बता रहा हूँ पकड़ इसे रहा हुआ रहा हुआ रहा हुआ म monde रहा हुआ बालालाइ लालाइ इस्पेक्टर साफ, छोटे भाई से कुछ बात करनी है, वो किसी? छोटे भाई, खुद को ही अकलमन सबस्ते हो, तुम्हारे रेंज की नहीं है, फिर भी मेरी थोड़ी सी अकल है, तुम्हारे इस्तेमाल की अत्यार को मैंने भी यूज किया, सोशल मीडिया कल ही नॉमिनेशन की लास डेट है, तु कल आ रहा है और नॉमिनेशन भी डालेगा, उल्टा सीधा बुलेगा तो, लेकिन मैं तुझे मार कर समंदर में फैक दूँगा छोटे भाई, पॉलिटिक्स मतलब एक ऐसा समंदर, जिस पर सफर के लिए शिप चाहिए या तो फिर बोट, तुमने खाली हाथ तैरना चाहा, तु बीच समंदर में डूप जाओगे तेरे जैसे नालाइक तो ही बोट और शिप की जरूरत पड़ती है, मुझे जरूरत नहीं है, मैं तुझे पीछा करके, शिकार करके पकड़ूंगा, क्यूंकि मैं एक शार्क हूँ, समझा, वो सही मैं शार्क निकला, पीछा किया, शिकार किया, और अब क्या करेगा, चलो कुछ भी कहो यार, मौसम तो बहुत लाजवाब लग रहा है, पेट में बहुत गडबड है, लगता इधर ही बैटके आ जाएगी, भाई, एस उमर में भी तु टाइम पे हलका हो जाता है, मतलब तेरा हेल्फ तो एकदम सूपर है मेरे भाई, मेरे पेंटलबड चाळ रहा है, हाँ, जो कि मारे मार रहा हूं, उमपर से तुम लोग गोली चिलारे हो, तेरी गोली से मलोग ड़ने करें नालता है भषाओ अबोम नहीं पड़ें तो मुझा है एक नहीं ढहताई दो हुंड addictive तीक से नाने मे नहीं देता है, तीक से हलका भी कह भी हो बीडिया कहा काुँ हES लीडया है गोलिया पे गोलिया जलाय है। यह क्या आलोग है हमारा। एक नहीं दो नहीं. पूरे एक सो भीस MLS को प्री-प्लैन तरीके से कड्नाप करके ले गया है। मेरी समझ में नहीं आ रहा है क्या करो ये सब मैंने किया है ये बात अगर जनता या मीडिया को पता लगी तो इतने साल की महनत से बना मेरा पलिटिकल करियर बरबाद हो जाएगा आप फिक्र मत कीजिए सर ये हम पर छोड़ दीजिए किड्नापएट से सारे एमेलेस को कैसे सुरक्षित लाना है ये मुझ पर छोड़ दीजिए किरन सर दुरवा कहा है पता करो और तूरंट मेरी आफिस में आने के लिए काओ तूरंट ओके सर मैं चलता हूँ सर आपके बारे में सब कुछ पता चल गया बेटा सच में नाइंसाफी हुई है मैं सच बोल रहा हूँ लेकिन गल्ती तो उसने की है फिर हम लोगों को यहां लेकर क्यों आयो बेटा चाहिए तो उसको अकेले रख लो और हम लोगों को छोड़ दो बेटा टीक है तुम लोग कह रहे हो तो मैं तुमें चोड़ दूँगा उससे पहले मैं तुम सब से तीन सबाल पूछूंगा अगर तुमने सही जवाब दिया तो मैं तुम सब को आज ही छोड़ दूँगा पहला सवाल आप में से सनी लिएॉन को कितने लोग जांते हैं। क्यों नहीं जाते हैं। वो तु मेरी पसंदीदा फिल्म स्कार है। उसे देखे विना मुझे नेंदी नहीं आती समझेए। दूसरा सवाल। हुजा हेगडे को कितने लोग जाते हैं। पेडा बेजा। मैं बहुत बड़ा प्रेन हूँ बेटा, एक दूसरा गाना सुनाता हूँ, सुनो दूम तीसरा सवाल, नारायन स्वामी को कितने लोग जानते हैं नारायन स्वामी ना, उनका व्रत मैं हमेशा रखता हूँ, तुम सनी लियोन को जानते हूँ, पूजा हेग्डे ने कितने अक्टस के साथ डांस केया ये भी जानते हूँ, लेकिन जन्ता के लिए अपनी जान भी कुर्बान करने वाले, नारायन स्वामी को नहीं जानते, कौन कि दिल में रहने वाला देवता नारायंड स्वामी नमस्ते माजी नमस्ते नमस्ते ये क्या किया बहन जी क्या देखके पता नहीं चल रहा कच्रा है वो तो पता चल रहा है लेकिन कच्रे की सही जगा तो कूडे दान होती है ना तो आपने ये कच्रा कूडे दान में डालने की बजाए यहां सड़क पर क्यों फैंक दिया हमेशा कूडे दान में ही डालती हूँ आज ही जस्ट मिस हो गया वह अच्छा अंग्रेजी बोलना जानती हो लेकिन ये नहीं जानती की कच्रे को खूडेदान में डालना चाहिए ये सब करने से ही बिमारियां फैल रही है और इंसान बिमार होते जा रहे है जड़ा उधर देखिए खूडेदान में पुरा कच्रा भरा हुआ है उसे निकालने वाला मुनसिपाल्टी से कोई भी दिखाई नहीं दे रह तेरा मल ही है तेरा साथी दब के नरभ विश्वा से तेरी डोले डर के नरभ उम्मीदे तेरे दिल में उटके नरभ जजबात है तेरे रग में हलो म्यूनसिपाल्टी ओफिस कौन बोल रहे नाराइन स्वामी जी है क्या अरे आपको कैसे पता चला फोन में कैमरा लगाया हुआ है क्या वह कुछ नहीं सर हमारी गवर्मेंट ओफिस में जब लैंड लाइन बचती है थो आप ही का फोन होता है सर बोलिये सौंदरिया कॉल हाने का काम भी प्राइवेट लोगों को दे दिया है तो फिर आप क्या कर रहे हैं आप जैसे लोग के सवालों का जवाब दे रहे हैं नाराइन स्वामी ठीक है उस कॉन्ट्रेक्टर का नंबर दो हलो झाल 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 कल से यहां पर मत करना सिर्फ कल ही नहीं करूंगा बर्सों भी और आगे भी यहीं पर करता रहूंगा क्या हुआ क्या हुआ क्यों नहीं पेशाप किया तुम अच्छे लड़के हो इसलिए नहीं कर पाए यह एक बीज है ऐसे क्या देख रहे हो इसको फेंक दोगे तो मिट्टी में मिल जाएगा लेकिन अगर इसे बोध होगे तो उसी मिट्टी को फाड़ कर यह जल्द ही बौधा बन जाएगा तुम इस बीज जैसे ही हो बेटा यह बीज एक बड़ा व्रक्ष बनेगा खाने को फल देगा अगर नहीं भी दे पाया तो कम से कम तस लोगों को छाओ देगा बारिश लाएगा अगर तुम इसे बोध होगे तो यह भीज बड़ा होके तुम्हारे बाद भी तुम्हारा नाम रोशन करेगा अब इसे बोना है या फेक देना है तुम्हारी मर्जी है मद्ड़ दो पहले कुछातो भी आ city मद्डाऔ धन मद्ड़ पहले कुछातो थेओ होगे तुम्हार सपते इसन штफ यहार मद्डोगों पहले कुछातो खाक उल मद्ड़ यहां इतनी सफाई है यहां सुसु क्यों कर रहा है वहां पबलिक टाइलेट है उधर जाके सुसु करना अरे वहां जाके हलका होने का दो रुपए ले तेरे पीने का पानी एक रुपए है और हलका होने के लिए दो रुपए कहां से लाऊं मैं एह चलो जाओ यहां सिर्ड हम जा रहा हुआं प्राश्टिय जंडे को उल्टा नहीं लगाते हैं। घलत बात। राश्टिय जंडे को ऐसे लगाते हैं। उपर केसरी, नीचे हर। चला, जंडा फैराओ। क्या सोच रहे हो। तुम्हारा बोया हुआ बीज ही नहीं। मेरा बोया हुआ बीज भी बढ़ने लगा है। जल्दी पेड़ बन जाएगा। चला, फैराओ। तुम्हारे माबाप कौन है। क्या करते हैं वो। मेरे माबाप गानजे का ना धंडा करते थे। पुलिस की पिटाई की वज़े से मेरे पापा नहीं रहे और मेरी माँ जेल में है। तो मतलब तुम पढ़ते नहीं हो क्या। पहले पढ़ता था। मेरी माँ ने पढ़ाई बंद करवा के पुला की गानजे के धंडे में लग जाओ। इसलिए उन्होंने मुझे स्कूल से भी निकलवा दिया। अब मैं स्कूल जाके नहीं पढ़ सकता। मैं पढ़ाऊंगा तो पढ़ोगी। हाँ, पढ़ूंगा। क्या कर रहे हो। स्कूल के बच्चों को दारू बेचना गलत बात है। वो भी इतने चोटे बच्चों को। अठार हैसे कम उम्रवालों को दारू नहीं बेचनी। पता है ना तुम कानून का उलंगन कर रहे हो। कौन मैं। कानून के आखो पर तो पट्टी बंदी है। पट्टी निकालो और अपने पीछे जेब में डाल दो। सिग्रेट की दुकान स्कूल के बाजु में हो सकती है। मेरी वाइन शॉप नहीं हो सकती। मैंने कानूनन लाइसेंस लेके ये शॉप यहां खुली है। वैसे ही दंदा नहीं होने से हम परेशान है। और दुमिया आकर उपदेश देकर टाइम और दंदे की वाट लगा रहे हो। पढ़ाई करने वाले बच्चे कोई नहीं। पैसा मिलेगा तो दूद पिने वाले बच्चे को भी दारू बेचूँगा मैं। समझा तू मेरा धंदा ही धर्म है। एक तो गलत काम कर रहे है उपर से चिला रहे हो। चिलाओंगा क्या कर लेगा तू। इंस्पेक्टर साहब आप इस पर इस तरह हाथ नहीं उठा सकते। इसको कल आपको कोट में हाजिर करना चाहिए। उसकी दारू के दुकान बंद कराके आपने हमारे लिए अच्छा काम किया है साहब। उस दिन जन्ता ने नाराण स्वामी को बहुत अच्छी मेजॉर्टी से जिताया था। जन्ता से इतना प्यार पाने के बाद उनके सुक दुक जानने के लिए वो हर एक चोखट पर गए। तब ही उनको पता चला कि उनके शेत्रे से गुजर रही गुदावरी नदी का पानी ना तो जन्ता को सिज़ाय के लिए और ना ही पीने के लिए मिल रहा है। उन्होंने इस मामले को लेकर सरकार की नाकामियों के खिलाफ आवाज उठाई। उस चुनाव शेत्र की रेडियस कितनी है, वहां के भौगोलिक हलात क्या है, वहां के मौसम से कितनी बौई करनी पड़ेगी जिससे किसानों को अच्छी पैदावार मिले। ऐसे बहुत सारे समस्याओं पर एक किताभी लिखकर जन्ता के बीच में गए और उनसे बात की। मैं असेम्बली में खड़े होकर आपकी इन सभी समस्याओं के लिए लड़ूँगा। मैं आने वाले पांच सालों में हमारे चुनाव शेत्र की गती विधियां बदलने के लिए भरी असेम्बली में पूरी सच्चाई के साथ लड़ूँगा। और ये मेरा आप सबसे उपादा है। कर दो के Kensjamin बदलने के करते हैं पूरा कारश चाओ जिए एफर गया इन स्कत्राम आप सकत। झाणने के लिए भरी में हमका इन सभी शेयां जाओर ग्पादा हाई कि जिए लड़ूगगा। स्पीकर महदे, यह हमारे चुनाक्षेत्र की समस्याओं की किताब है अगर मुझे थोड़ा सा समय मिल जाए, तो मैं उन सभी समस्याओं से आपको रूबरू कराना चाहूँगा अरे आप लोग हस क्यों रहे हैं? मैंने कोई कॉमेडी की है क्या? नहीं न, हसना बंद कीजिए अध्यक्ष महदे, नाराएंड स्वामी जी को देखकर ऐसा नहीं लगता कि एसेम्बली में आये हैं किताब लेकर स्कूल में पढ़ने आये हैं ऐसा लगता है अरे ये आप क्या कह रहे हैं? इसमें हमारे चुनाक्षेत्र की समस्याओं लिखे हैं कुछ भी बात जरता है साइलेंस, साइलेंस साइलेंस बोल आप फिर भी आस रहे हैं? चुप हो जाएगे ये क्या स्पीकर महदे ये तो आपकी भी नहीं सुन रहे हैं दा हाउस इस अजर्ण टुमारो अट एट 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 चलो याण पिछले सरकार की ब्रस्टाचार की वज़े से पूरे राजय का सर्वनाश हो गया है सर क्यों सर्वनाश हुआ है? उसकी वज़ा बता रहा हूँ अध्यक्ष महदे प्रचार तो राम राजय का हो रहा था लेकिन राजय में राक्षस राजय हो गया है अध्यक्ष महदे इसलिए इस तरह बात करनी पड़ रही है यह क्या बोल रहे हो तुम हमारी सरकार को राक्षच की सरकार बोल रहे हो मुँपे जुबान है तो क्या कुछ भी बोलो के भासकर रेड़ी आगे के पांच साल तुम सत्ता में कैसे रहोगे यह मैं भी देखूंगा तुम क्या देखोगे मुँबन करके बैठो नहीं तो बैठ जाएंगे बैठ जाएंगे क्या कर लोगे तुम मैं क्या करूँगा हमारी मैजोरिटी कितनी है पता है ना सौ लोग हैं अगर हम चाहेंगे तो तुम में से एक भी एसेमली को छोड़ कर नहीं जा सकता बुरुग छित्र में कौरव भी सौ ही थे याद है ना लेकिन अंत में क्या हश्रु हुआ उनका हमने भी हाथ में चूड़िया नहीं पहन रखी बहुत बोल चुके हो तुम अब बैठ जाओ तुम कौन होते हो में बठाने वाले तेरे साम नहीं बोल रहा हूँ अगर हमें गुस्ता आ गया ना तो एसेमली छोड़ के कोई भी बाहर नहीं जा पाएगा कह रहा हूँ क्या कह रहे हो नहीं जा पाएंगे मतलब मारोगे हमें दम है तो आजा ना देखते हैं एक यारे हम लोग कुछ बोलते नहीं इसलिए सरफे चड़ गए ए तब से तुम ही हमें उकसा रहे हो तुम हमें उकसाएगा और हम भड़केंगे भी नहीं हम क्या गुंगर टोड़के बैठे हैं इम्मद है तो हमको रोक के दिखा जोज देखना है तो फिर आ जाओ इधर का इधर ही फेसला कर देते हैं आ जाओ आौजाओ रोग अजाओ अधर है तो आ जाजाओ सा इलेट जाए आपो बैठ जाए आपनों बैठ जाए शान्ती रख़िए सानिसեल रिट जी सालेट बूला ना रख़िए अब सब्सक्राइब बेट जाएगे। एक खंड़े के लिए सभा को स्थगीत करता हूँ। बजराशलम चुनाव शेत्र के मेले नारान जी को मैं बात करने के लिए अनुमती देता हूँ। महोदय, आज इस सभा में मैं इन सभी के सामने एक बात बोलना चाहता हूँ। महोदय, यहां बैठे सभी लोग जनता के प्रतीनिधी हैं। जनता ने वोट दी इसलिए ये जीते। वोट देने वाली उस जनता के बारे में कोई बात ना करके इस सभा में एक दूसरे को कोसना, जगडा करना अच्छी बात नहीं है साहब। देखा जाए तो यह बेशरमी है। अध्यक्ष महोदय, नारायन स्वामी जी अपनी मर्यादा का उल्लंगन कर रहे हैं। जनता ने आख बंद करके वोट डाल कर हमें नहीं चुना है। अध्यक्ष महोदय, इनकी मजाल तो देखिए, हमें बेशरम बोलता है। इस बात के उपर तो नारायन स्वामी जी को तुरंध हमसे यहां ख्षमा मांगनी चाहिए। अबभी के अबभी। भासकर रेड़ी जी, अरे मैंने तो लोकतंतर की बेशरमी बोला था। आपको बेशरम नहीं बोला। देखिए, शमाओं और जगडे से सभा के समय को बरबाद करने की बजाए। हमें मिलकर जनता की जरूरतों और समस्याओं के बारे में बात करनी चाहिए। मतलब हम यहां जगडा करने आये क्या, हमारे मुख्यमंत्री और हमें जनता का पालन कैसे करना है तुम बताओगे। अध्यक्ष महोदाय, यहां पर आये सारे नेताओं से, नारायन स्वामी जी को ख्षमा अभी क्या भी मांगनी ही होगी। उनके वरताव से तुम क्यों दुखी हो रहे हो। सब ठीक हो जाएगा साहब, एक बार फिर आपको बोलने का मौका जरूर मिलेगा साहब। गुंगे को माइक पकड़ा देंगे तो कुछ फाइदा थोड़े ही होगा। जिसने भी मौका देंगे होने वाला कुछ नहीं है। सुथ समझ के तो बात ही नहीं कर पाता है ये। एक गॉलू, क्या बात कर रहा है तू। पागल हो गया है क्या। मुझ बंद करके यहां से निकल जा। जा। उसकी बातों का बुरा मत मानियेगा साहब। उसने कुछ भी गलत नहीं कहा सुभईया। तुम उसकी बातों में गुस्सा देख रहे हो। और मैं उन बातों के पीछे चिपी वज़ा। महदय, हमारे चुनावक शेत्र में सारे संसादन हैं। लेकिन उन्हें कैसे इस्तिमाल करना है, हमारे लोग ये ना जानने की वज़ा से पीछे रह गए हैं। इस बारे में सरकारी पार्टी को कई बार विनती करने के बाद भी वो लोग फंड्स अलोट नहीं कर रहे हैं। अगर ऐसा ही रहा, तो हमारे चुनावक शेत्र की जनता हम पर भरोसा कैसे करेगी। बोलिये महदय। नाराण स्वामी जी, आपके चुनावक शेत्र की जनता की समस्या के बारे में अगली बैठेक में जरूर चर्चा करेंगे। अब बैठ जाईए। स्पीकर महदय, अभी तो मैंने बस अपनी बात रखनी शुरू ही की है, और आप मुझे बैठने के लिए बोल रहे हैं। नाराण स्वामी जी, प्लीज आप बैठ जाईए। स्रिनिवास जी, आप बात कीजी। स्पीकर साब, सीयम के राज में राज की हालत देखेंगे तो द्वापर युग का मानो राम राज जो वापस आ गया हो महदय। इह बात मैं नहीं क्या रहा हूँ, स्वयम जन्ता जनारदन बोल रही है महदय। स्पीकर साब, राम ने राज किया त्रेता युग में, वापर युग पाला है स्रिक्रिष्णी जी ने, पहले की से इव्यास तो जाम में फिर बात करें। बोला था ना, कुंगे को माईक थमा देने से कुछ नहीं होने वाला, देख लिया। नेता तो ऐसा होना चाहिए, जिसके सदन में बोलने से सब थर-थर कापे, सब की धज्या उड़े, जरुरत पड़े तो वो लड़ने पर आ जाए। ये सारे गुण होते हैं सदन के नेता के, और हमारे इस नेता को देखो, इनमें एक भी ऐसा गुण नहीं है। हम सभी लोग ने अपनी पढ़ाई लिखाए बंग करके, आपको इलेक्शन जितवाय था, किस लिए। ताकि हम सब लोग बेरोजगार बैठार कुछ न करे। लेकिन आपको देखके तो लगता नहीं है, ये आप हमारी समस्यां को दूर कर पाएंगे। ऐसा बोल रहा हूं बोलके कुछ गलत मत समझिए। अरसंबली में गला फाड के चिल्ला के बात करने वाले को भी नेता बोलते हैं। एक जुझारू नेता ही हमारी समस्या को सुलझा सकते हैं। एक सलहा देता हूं, एमेले पद से न, आज ही इस्तिफा दे दो। अध्राचल के चुनावक्षेत्र के एमेले नार्यान स्वामी जी को बात करने के लिए अनुमती देता हूं। अध्यक्ष महदे, हमारे चुनावक्षेत्र के चारों और पानी ही पानी है। लेकिन एक गुड भी पीने लायक नहीं है, महदे। वहां के लोगों की स्थिति बहुत खराब है, महदे। जरा उनके बारे में कुछ सोची है। और सिर्फ एक यही समस्या नहीं है साहब। शिक्ष्या, चिकित्सा, रोड। मैं तो कहता हूं पूरक शित्र समस्याओं ही समस्याओं से भरा है, महदे। वहां के जंता की जान जा रही है अध्यक्ष महदे। सत्ता इनके हाथ में है और पैसे बनाना ही इनकी पार्टी का मकसद है। दरअसल सत्ता में रहकर इन्हें अपनी दारू की दुकाने चलानी है और सारा इलजाम हम पे थोपना है। अध्यक्ष महदाई, हम सिर्फ दारू की दुकान ही चला रहे हैं साब। ये विपक्ष के लोग जब सत्ता में थे तब सीधा ब्रोथे लाउस ही चला रहे थे। साइलेंस, साइलेंस, मैंने क्या गलत कह दिया अध्यक्ष महदाई। ये रमादेवी कौन है? क्या चरित रहे है इनका? एक जमाने में रेड लाइट इरिया में उन्होंने क्या गुल खिलाए हैं सब जानते हैं। ऐखानी मढ़ करो, उनका ये व्यखते मवाद रहे जाता है बस कीजिए अरह यह संसद है या फिर कुरुक्षेत्र है शर्मानी चाहिए तुम सबको सरकारी पार्टी को जवाब देना है विपक्ष की पार्टी को सवाल करना है आप सब देखिए क्या कर रहे हैं क्या इसलिए चनता आप लोगों को जिता के यहां तक भेजती है जनता को बदलना है जनता बदलनी चाहिए तब से यही सब चिल ला रहे हैं बांच करोड की जनता में से सिर्फ 299 लोग ही यहां आए हैं मतलब बदलना जनता को नहीं है बल्कि हमें बदलना चाहिए हमारे उपर भरोसा करके हमको वोट देके जिताने वाली जनता के लिए हमे भूली भाली जनता को धोखा दी रहे ये सब कुछ में इसलिए नहीं बोल रहा कि मैंने मार खाई और मेरा कुरता भट गया ये एक बहुती पवित्र और महापुरुशों की जगा है ये संसत भवन है देखा जाये तो यहां पर आप जैसे लोगों के लिए कोई सान नहीं है य सिर्फ और सिर्फ तभी इस राज्ये और देश का भला हो सकता है मैं हार गया जनता से वादा करके उसे ना निभाने वाला नालायक बन गया हूँ क्या हो गया अंकल आप ऐसे क्यों बात कर रहे हैं सत्ता में आते ही हम कुछ भी कर सकते हैं सोचने वाले नेताओं को बदलना होगा जब तक ऐसा नहीं होगा हमारा यह समाज कभी नहीं बदलेगा ऐसा है तो मैं उनको बदलूँगा अंकल क्या कहां तुम बदलोगे हैं मैं बदलूँगा तो ठीक है चलो मुझ से यह वादा करां मैं वादा करता हूँ अंकल, उन साब को मैं सच में बदल दूँगा तुम को ही बदलना है, तुम ही बदलना है, तुम ही बदलो के अंकल, अंकल अंकल, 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 अंकल कि म हमारे पीताजी के साथ किसी ने क्या-क्या उससे हमारा क्या लेना देना हम लोग जन्ता की सेवा करने वाले हैं हमें यहां बुला कर तकलीफ देना ठीक बात नहीं है जनता की सिवा? क्या जनता की सिवा करते हैं आप लोग? एक एक करके बताइए. घर मेने बुजरगों को रेशन मिल रहा है और यही नहीं अपाईजो को हर मेने पेंशन दिया जा रहा है बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता दिया जा रहा है इतने अच्चे काम कर रहे हैं यह सब सेवा नहीं है क्या हां, जंता की सेवा करने का मतलब टाइम पर राशन का चावल और दाल देना है क्या? नहीं न, 20 साल के लड़के को बेरोजगारी भत्ता क्यों देना? वो महनत नहीं करेगा क्या? दो एकर जमीन वाले किसान को राशन क्यों देना? वो फसल होगा नहीं सकता क्या? आप लोगों की महनत करने की काबियत को मार कर उनकी पैदावार करने के एक शमता को बुरी तरह कुचल रहे हैं जिस दिन आप लोग जनता को मुफ की चीजे देने के बजाए उनको ये बताएंगे की महनत करना ही बहतर है उसी दिन आप लोग जन्ता की सची सेवा कर पाएंगे सर मतलब हम पर बिना यकिन के जन्ता हमको जिता रही है आपका नाम मारूती राव है ना? हाँ आपका चुनाओ शित्र रामापूरम है ना? सही कहा, रामापूरम ही है आपके रामापूरम के बारे में आप क्या जानते थोड़ा बताएंगे सर क्या रखा है रामापूरम में चार-चार वाड है, छे सरकरी हस्पताल है और 20 प्राइवेट हस्पताल है उसके बाद 12 सिनमा घर और 130 वाइन शॉप है इसके अलावा अलग-अलग छेत्रे के लोग है अलग-अलग जात के लोग है और अलग-अलग धर्म के लोग है बाकी OC कास्ट तो सब कुछ मिला जुला के एक लाख, इनके अलावा BC, SC, ST ये सब मिला के दो लाख वोटर हैं उतना ही नहीं, फिल्म डिरेक्टर सुकुमार जी और हिरोईन अंजली जी दुनों यहीं पैदा हुए थे कुंडली निकालो गया क्या नाइस इन्फरमिशन सर उसी रामापुरम में जहां अजारों किसान रहते थे अब कुछ गिंती के ही क्यों रह गए हैं सर मुझे नहीं मालूम, किसानों के बारे में हम इतना कुछ नहीं जानते तुम बोलो, तुमें मालूम है तो रामापुरम की पूरी वोटरू की गिंती है 4,80,000 उनमें पुरुष है 2,50,000 त्रियां है 2,28,000 बाकी लोग है 3rd gender वहाँ बारिश और पानी की सुविधा ज्यादा होने के कारण धान और गन्ना जैसे फसलों के लिए वो जमीन अनुकुल है अब हम प्रॉब्लम की बात करेंगे रामापुरम में सेंटर में एक बड़ी डंपिंग यार्ड है और वहाँ के रोड्स के बारे में स्याओं पर वहाँ क्यों नहीं बात करते जनता ने वोट दे कर आपको असेंबली इसलिए भेजा क्योंकि उनको यकीन था कि उनकी कुछ भलाई होगी लेकिन पेट्रोल के बढ़ते रेट की आपको परवा नहीं बढ़ते ब्याज की आप बात ही नहीं करते पैसे लेकर वोट डालना आखिर जनता को सिखाया किसने आप जैसे नेताओने ही न वोट पर नोट की आशा रखने वाले यहीं नहीं है वोट का इंसाफ चाहने वाले लोग भी है आप क्या करते है अटो चलाता हूँ तो फिर ये पोस्टर क्यों शिपकाया है? नारायंट के लिए इतना भी नहीं करेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा ऐसा क्यों? नारायंट जी से आपको इतना लगाव किसलिए? वो हमारी तकलीफों को समझता है वो सत्ता में आएगा तो बहुत लोगों को काम मिलेगा हमारे गाउं की तरक्की होगी इतना भरुसा है? बिलकुल भरुसा है अगर उसने वादा कर दिया तो करके ही दिखाएगा जब हमारे MLA चिनकोटा जी को अरेस्ट किया गया था मेरे पती ने उनको छोड़ाने के लिए धरने पर पेट्रोल से खुद को जला लिया था तो चिनकोटा जी ने क्या किया था? वे बोले थे कि सरकार में आते ही बात करके पैसा दिलाएंगे मिला क्या? उन्होंने जबान दिया था वादा तो वादा ही होता है ना? आपके दिये गए वादे जन्ता के सामने सिर्फ कहानिया बनकर रह गई हैं कम से कम आप तो बदल जाईए पार्टी बदलने के अजेंडा जैसे नहीं जन्ता की तक्दीरे बदलने वाले अजेंडा बन जाईए अगर अब भी आप लोग नहीं सुधरोगे और ऐसा ही करते रहोगे तो यहां से कोई भी जिन्दा भार नहीं जाएगा सूरिया, इनको समझाने का कोई फाइदा नहीं है ये लोग ऐसे ही रहेंगे मेरी बात मानो, सब को मार डलो अरे, रुको भाई, रुको प्रदर, अगर आपको मारना है तो हमें मार दीजिए लेकिन मरने से पहले हम सब बतलना चाहते हैं हमको एक चांस तो दीजिए इतने दिन जन्दा के पैसे कैसे लूटना है यही सोचते थे अब एक मौका दे दो हमें जनता के पैसेों को जनता तक लोटाना है यही सोचेंगे अब। उस नारायन स्वामी के सपनों को हम सच करके दिखाएंगे। उसका नाम है सूरिया। औरड़ी एक मंदर केस में वो सजा काट रहा है। सत्ताधारी पार्टी के सपोर्ट से वो जील से बाहर निकला है। बहुत शातिर है वो। बड़ी होश्यारी से वो दूनों पार्टीों के अमेले को किड्नाप करके लेके गया है। उसका प्लान क्या है। उसने क्यों किड्नाप किया है। उसके सिवा और किसी को पता नहीं है। समझ गया सर। वो जहां भी हैं सब एमेलेज को सेफ ली राने के जिम्मेदारी मेरी है। एए। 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 इनको मारके मेलेज को लिकर जल्दी आ रहे है। कौन आता देखता हूँ। रुक जाए। रुक जाए। इस्टा इस्टो बनेना अरुक्तो आए। इस्टा इस्टू अरुक्तो वरुक्तू इस्टा आना इस्टा आए… आय एएु कर जपको कर अग्रणわか। दिस्कता दिस्टमुक्न वालर आण वालर सिल पेक़ वालर यहाल दिस्कता Courtney हम बहाँ हारांदा माप्रिव मारिवाइड बोलो दुर्मा सौरी सर, लगता है हमारे आने के ख़बर उनको पहले ही लग गई वाट? हाँ सर, जब तक हम पहुँचे, वो सब MLA को लेकर याँज चला गया तो अब क्या होगा? आज शक्ती परिक्षन है, आज अगर MLA को नहीं ला पाएंगे, तो स्टेट पे एक बड़ा इशू बन जाएगा तुम किसे भी किमत पर उने MLA को यहाँ ले आओ ओके सर, आई विल ट्राइ माई लेगल बेस्ट ये लिजे मैटम फाई, सब के दस्तकत हैं हमारी गवर्मेंट को सपोर्ट करने वाले MLA की लिस्ट, सब गुआ है, विशू आल ना पेस थैंक यू सब विलकम दुआ हमब इए ना शकाे सब लेगे र Hoff congratulation थाले माई बेखे बेखे भाई ए माई गवर्मेंट करो hurts थैंक अर ना ना राज जी में पहली बार महिला चीफ मिनिस्टर बनने के लिए कंग्रेचुलेशन्स शामला भारती जी बेस्ट विशिष्ट एक आदमी की अच्छे काम की वज़े से आज हम सभी लोग एक नई सोच के साथ इस एसेमली को देख रहे हैं ये वाद तो हमें मानना ही पड़ेगा ये सदन पवित्र मंदिर जैसा है इसकी गरिमा के लिए हमें सभे बरताव करना ही पड़ेगा सबसे पहले मैं विपक्ष पार्टी से दर्फवस्त करूँगा क्योंकि बास जनता की जो भी समस्याएं हैं उसका जिकर इस सदन में करें अधेक्ष मौदै असेंबली का सत्र चालो होने का आज पहला दिन है और पहले ही दिन विपक्ष पार्टी के सदस्यों को पहले बोलने का मौका देने के लिए मख्यमंत्री जी को स्पीकर सहाब को मेरी तरफ से और मेरी पार्टी की तरफ से धन्यवाद देना चाहूंगा पिछले दो सालों में करोना महामारी ने जनता के जीवन को अस्त व्यस्त बना दिया है जनता के स्वास्ते के बारे में अब समय आ गया है कि हम जाग जाएं उसके लिए गरीब लोगों को इंसाफ दिलाने के लिए सारे विपक्ष के तरफ से मैं प्रार्थरा करता हूँ इस मुद्दे पे मैं राज्य के मुखेमंतरी शेमलाजी से दरफस्त करूँगा कि कुछ बोले हैं अध्यक्ष महुदे सबसे पहले बिना जगडा किये ऐसे अच्छे वातावरण में जन्ता की भलाई के लिए और उनकी उन्नती के लिए एक उप्योगी बिल को इस सभा में प्रस्तूत किया गया है जिसके लिए विपक्ष पार्टी की नेता राम मोहन राव जी का और उनकी पार्टी का आप सब के समक्ष इस फाइल पर मैं सबसे पहले दस्ताख़त करती हूँ तुमने जो सोचा उसे पा लिया सूर्या नेक्स टार्गिट क्या है हमारे देश की तरह की जो कोई भी रोक रहा है वो लोग ही मेरा नेक्स टार्गिट वोग ही मेरा नेक्स टार्गिट